12 मई के करंट अफेयर के सेशन में dd academy के तरफ से आप सभी का स्वागत है। तो चलिए समय को बिना बर्बाद किए हुए हम करंट अफेयर के सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, ब्रिटेन की दो सौ उनसठ साल पुरानी टॉय कंपनी, मतलब है खिलौने की कंपनी हेमले को किसने खरीदा? तो जी हां, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज, मतलब मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज ने हेमलेट को खरीदा है सी डॉट बैनर इंटरनेशनल से। ये पांचवी खरीद है। इसके पहले जो है सी डॉट बैनर इंटरनेशनल जो है 10 करोड़ पाउंड में 2015 में खरीदा गया था। ये जो है हेमले जो है ये 1760 में लंदन में ये बना हुआ था और सऊदी अरब का शाही परिवार जो था उस वक्त उसके प्रमुख ग्राहकों में शामिल था। और जो सॉफ्ट टॉयज की आप कल्पना करते हैं, मतलब जो अभी देखते हैं, उसकी शुरुआत जो है वो हेमले ने किया हुआ था, मतलब उस दौर के हेमले सबसे अग्रणी भूमिका था इसका। और ब्रेग्जिट के चलते जो है यूके के कंज्यूमर के कॉन्फिडेंस जो गिर रहा है, जिसके चलते हेमलेस को प्रॉब्लम हो रहा है, तो इसे मुकेश अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज ने इसे खरीदा है। चलिए अब नेक्स्ट न्यूज पे आते हैं। नेक्स्ट न्यूज में मेरे को यह बोलना है कि आज मैंने एक जो फाइल वीडियो है उनके दिए दिया हुआ है गणित में जो कम, कमजोर हैं एकदम अलग तरीके से शुरुआत से। देखिए मैं इस वीडियो को इसलिए यहाँ कर रहा हूं के बारे में बता रहा हूं, अगर आप लोगों में से किसी को ये वीडियो का लिंक नहीं मिला हुआ है और आप गणित को सीखने में परेशान हैं, कोशिश कर रहे हैं, नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर आपको रास्ते दिखाए गए हैं। और मैं इसका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, बस इतना ही बताऊंगा कि इसका जो लिंक है वो लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया है और उस लिंक का नाम है Math Study Link. जैसे वो क्लिक करेंगे वो वीडियो आएगा, सारा चीज सीखेंगे, साथ ही साथ सारा मटेरियल्स भी वहां पर आपको अवेलेबल हो जाएगा। चलिए अब बात को आगे बढ़ाते हैं। Current affairs का फिर से बोलता हूं कि जो पहली बार मेरे को देख रहे हैं कि दिन का 10 खबर कम से कम होता है, महीने का 300 खबर और 6 महीने का 1800 खबर। तो ये जो 1800 न्यूज पे पकड़ बनाते हैं तभी आपके 10 मार्क्स के जो current affairs होते हैं मिनिमम जो होते हैं उसमें 8 मार्क्स मिलते हैं। तो ये अपने आप में एक चैलेंज है और इस चैलेंज को निपटने के लिए केवल पीडीएफ फाइल ही संपूर्ण नहीं होता है। तो देखिए कि इसमें आपका एक ऐप का लिंक दिया हुआ है, इस लिंक को जैसे आप क्लिक करते हैं तुरंत जो है आपको आ, मेरे वेबसाइट में लेके जाता है। उस वेबसाइट में देखिए हर दिन का वीडियो भी सजाया हुआ है, पीडीएफ फाइल भी सजाया हुआ है और टेस्ट भी सजाया हुआ है। टेस्ट को जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो तुरंत क्या होता है, एक लॉगिन होगा 1234 जिसमें आपको डालना है पासवर्ड 1234 है। और जैसे ही लॉगिन और पासवर्ड को करते हैं, पासवर्ड और यूजर नेम को डालते हैं और लॉगिन करते हैं तो आपका टेस्ट शुरू हो जाता है। वीडियो देखने के बाद आप टेस्ट दिया करें। यहाँ पे मैं एक बात बोलता हूँ कि यहाँ चूंकि यूजर नेम सबका 1 2 3 4 है, पासवर्ड भी 1 2 3 4 है, कभी-कभी क्या होता है 40-50 जन जब एक साथ देते हैं तो कभी मुसीबतें खड़ी हो जाती है। अगर आपको इसके लिए कोई भी असुविधा हो रहा है तो मैं सबसे गुजारिश करता हूं कि अगर कोई प्रॉब्लम हो रहा है टेस्ट देने में, मुझे खाली कमेंट करें कमेंट बॉक्स में इस वीडियो के, तो फिर मैं क्या करूंगा, आपके लिए अलग से टेस्ट आईडी बना दूंगा, फिर कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो कहने का मतलब है ये 100% फ्री है और साथ ही साथ जो ये एक संपूर्ण तैयारी के लिए मेरे तरफ से पहल है और मैं आशा करता हूं कि इसका फायदा आप जरूर उठाएंगे। कल देखिए सप्ताह का है, वीकली है, हर रविवार को जो है मैं वीकली पब्लिश करता हूं। तो देखिए वीकली के केवल पीडीएफ फाइल और वीडियो ही सफिशिएंट नहीं होता है, उसके साथ जो जरूरी होता है सप्ताह के पूरा का जो है 60 से 70 जो है क्या कहते हैं घटनाएं हैं, उसके ऊपर टेस्ट देके उसको फिर से तैयार करना। तो आशा करता हूं कि ये जो एक मतलब क्रमबद्धता के तरीके से मैं आपको current affairs को सिखाने की कोशिश कर रहा हूं, आप इसे अवश्य ही आ, समर्थन करेंगे और जुड़े हुए रहेंगे। चलिए अब नेक्स्ट पे आते हैं। पाकिस्तान के किस शहर में 5 सितारा होटल पर आतंकी हमले हुए? जी हाँ, अभी शाम मतलब आज जो है 11 तारीख है, मतलब मैं 12 तारीख का 11 तारीख को कर रहा हूं तभी मैं कर सकता हूं। तो ये शाम के 6 बजे हुआ था। ये ग्वादर करके एक जगह है, तो ग्वादर में क्या हुआ है, 6 बजे जो है 11 मई के पाकिस्तान की ये बालूचिस्तान इलाके में एक होटल है, the Pearl Continental Hotel Gwadar. यहाँ पर भी 3 आतंकी जैसे हमारे बॉम्बे में घुस के आए थे, यहाँ पे भी घुस चुके हैं और ये साथ में रॉकेट लॉन्चर तक भी लेके आए हुए हैं और ताबड़तोड़ गोलीबारी कर रहे हैं। ये बताया गया है कि मैक्सिमम वहां के आ, क्या कहते हैं जो आ, कस्टमर्स थे उनको तो होटल से बाहर निकाला गया है, लेकिन अभी भी स्थिति काबू में नहीं है। अभी रात के 10 बज रहे हैं। तो कहने का मतलब है कि ये एक बड़ी खबर बन सकती है, इसके लिए मैंने पहले ही इसे कवर किया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं।
विश्व व्यापार संगठन या डब्ल्यूटीओ की मंत्री स्तरीय बैठक 2019 में भारत के किस शहर में होने वाली है? ये इंपॉर्टेंट सवाल है और ये नई दिल्ली में इस बार होने वाली है। ये 13 और 14 मई मतलब सोमवार और मंगलवार को विकासशील देशों का डब्ल्यूटीओ मतलब विश्व व्यापार संगठन का जो मंत्री स्तरीय बैठक है, ये नई दिल्ली में आयोजित होने वाले हैं, जिसमें 16 विकासशील देश और 6 जो हैं अल्प विकसित देश इस बैठक में हिस्सा लेंगे। तो देखिए उसमें अर्जेंटीना है, बांग्लादेश है, बारबाडोस है, बेनिन है, ब्राजील है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक है, चैड है, चाइना है, इजिप्ट है, ग्वाटेमाला है, गुयाना है, इंडोनेशिया है, जमैका है, कजाकिस्तान है, मालावी है, मलेशिया है, नाइजीरिया है, ओमन है, सऊदी अरेबिया है, साउथ अफ्रीका है, टर्की और उगांडा है। तो इनकी जो बैठक जो है नई दिल्ली में होने वाली है। चलिए अब और आगे बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के लगभग साढ़े तीन लाख नियोजित टीचर्स के सामने वेतन संबंधी फैसले को रद्द कर दिया? अगर बिहार की एग्जाम देने जा रहे हैं तो ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है और नेशनल लेवल पे भी महत्वपूर्ण है। तो सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य को, तो बिहार राज्य में साढ़े तीन लाख टीचर्स जो अभी वहां एम्प्लॉयड हैं उनके एक बने एक समान वेतन का जो है, समान काम समान दाम, इस पे जो पटना हाई कोर्ट ने जो उनके फेवर में ऑर्डर दिया था, बिहार गवर्नमेंट ने उसको लेके सुप्रीम कोर्ट में गए और बिहार सरकार की अपील को मंजूर करते हुए समान आ, मतलब है कि समान आ, इसको बोला जाता है समान काम समान वेतन, ये जो मुहिम था इसे रिजेक्ट कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। समान काम के बदले समान वेतन जो है इनकी मांग थी, तो इसे जो है सुप्रीम कोर्ट ने रिजेक्ट कर दिया। जबकि याद रखेंगे पटना हाई कोर्ट ने इस फैसले को मंजूरी दिया हुआ था। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। मैड्रिड ओपन के सेमीफाइनल में फेलिक्स ऑगर को हराकर कौन से खिलाड़ी ने टूर्नामेंट में पचासवीं जीत दर्ज की है? ये राफेल नडाल जी हैं। राफेल नडाल जी का इस बार का ऐसे तो थोड़ी सी अब वक्त अच्छा हुआ है, लेकिन ये पिछले महीने ही मोंटे कार्लो और बार्सिलोना में उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। और ये बुधवार को कनाडा के युवा फेलिक्स ऑगर एलिसी, एलियासी को इन्होंने हराया।
सीधे सेट पर हराया और उसके बाद उन्होंने पचासवीं जीत दर्ज की है। ये सेमीफाइनल का रिपोर्ट मैं बोल रहा हूं, मैड्रिड ओपन का। अब नेक्स्ट आते हैं, भारत ने हाल ही में किस अंतर्राष्ट्रीय फोरम को ऑब्जर्वर फोरम में ऑब्जर्वर के रूप में फिर से चुना गया था? जी हाँ, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए कि इस जो ये अंतर्राष्ट्रीय फोरम है उसका मेंबर भारत नहीं है। भारत को ऑब्जर्वर के तरह से वहां के जो फोरम का कामकाज सही रहे तरीके से चल रहा है नहीं चल रहा है, इसको जानने के लिए ऑब्जर्व ऑब्जर्वर के रूप में चुना गया है। यह आर्कटिक परिषद है और सवाल काफी महत्वपूर्ण है, याद रखेंगे। ये फिनलैंड के रोवानियमी में जो इस बार ग्यारहवीं आर्कटिक आर्कटिक परिषद की बैठक हो रहा है, आर्कटिक काउंसिल की हो रहा है, उसमें भारत को जो है पर्यवेक्षक के रूप में फिर से चुना गया है। अब देखिए आर्कटिक काउंसिल के जो है कौन कौन देश मेंबर हैं? कनाडा है, डेनमार्क है, फिनलैंड है, आइसलैंड है, नॉर्वे है, रूस है, स्वीडन है और अमेरिका है। और यह हमारे लिए एक गर्व की बात है कि हमारे इंडिया को जो है उसमें एक ऑब्जर्वर के रूप में उनके काम काज सही रूप से होते हैं कि नहीं, तो इस तरह के हर जो अंतर्राष्ट्रीय फोरम ऑब्जर्वर के रूप में किसी देश को चुनते हैं तो हमारे देश को फिर दोबारा चुना गया है क्योंकि हमारा कामकाज सही था। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, भारत में आधुनिक कानूनी शिक्षा के पिता का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हो गया। देखिए ये एनआर माधव मेनन है, ये काफी फेमस है। इनकी उम, जो मौत हुई है चौरासी वर्ष की उम्र में हुई है। इन्होंने बेंगलोर में National Law School of India का स्थापना किया, कलकत्ता में भी इसने National University of Judicial Sciences का किया था, भोपाल में भी उसने नेशनल जुडिशियल अकादमी की स्थापना की थी। इनके प्रमुख बारह किताब हैं और आधुनिक कानून की शिक्षा के पिता तो छोड़ दीजिए, पितामह के नाम से भी ये जाने जाते हैं एन आर माधव मेनन। तो चलिए अब नेक्स्ट न्यूज पे आते हैं। 2015 के परमाणु समझौते के तहत कुछ प्रमुख प्रतिबद्धताओं से किस देश ने अपनी वापसी की घोषणा की है? तो देखिए ये संपूर्ण वापसी नहीं हुई है, ये बोलते हैं कि मैं पार्शियल वापसी हो रही है, आ, मतलब संपूर्ण नहीं अर्ध वापसी हो रही है। मामला को थोड़ा समझा समझ लेते हैं। ये ईरान है, 2015 में जो है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु समझौता अमेरिका परमाणु समझौता हुआ था, जिस पेपर में ईरान ने भी आ, साइन किया था। लेकिन पिछले साल में अमेरिका ने चूंकि ये समझौते में बहुत सारी गड़बड़, अमेरिका ने बोला कि मैं इस समझौते से हट जाता हूं। इस बार जो है ईरान के ऊपर ऐसे भी जो है उनके एटॉमिक इसमें जो है, जिसके लिए आप जानते हैं कि हर जगह से उनसे तेल खरीदना बंद कर दिया गया है, तो ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी ने कहा है कि वो भी जो है इस पैक्ट से जो है, ठीक है ना, आ, 2015 के परमाणु समझौता से वो भी पीछे हट रहे हैं, लेकिन कितना पीछे हट रहे हैं उन्होंने वो बताया नहीं है, ठीक है ना। और आप जानते ही हैं ईरान के साथ जो अमेरिका का तनाव दिन पर दिन बढ़ता हुआ जा रहा है। अमेरिका के साथ दो देश के तनाव बहुत बढ़ रहे हैं, जैसे कल मैंने बोला था चीन के साथ भी आ, तनाव बढ़ रहे हैं, जिसके लिए आईएमएफ ने वार्निंग दिया है कि ये पूरे विश्व के जो है बिजनेस पटल पर बहुत ज्यादा असर डालेगा। ईरान का, का तो है ही है। अब चलिए हम नेक्स्ट पे आते हैं। किस देश ने भारतीय मूल के लोगों को ब्लैक लिस्ट को समाप्त कर दिया है? देखिए सवाल थोड़ा सा ट्रिकी है, इस पे जरा समझिएगा। भारतीय मूलों मूल के लोगों को ब्लैक लिस्ट को समाप्त कर दिया है, ये इंडिया खुद है, इंडिया का गृह मंत्रालय। ये मामला क्या होता है, जैसे कनाडा में बहुत सारे सिख जो गए हैं, ये एक गलत पेपर बना के जाते हैं, मतलब वहां जाके बताते हैं कि हमें जो है इंडिया में आ, क्या कहते हैं, तंग किया जा रहा है, हम वहां सुरक्षित नहीं है, तो हमें राजनीतिक हमें शरण दे दो। तो उस तरह से वहां पर विदेश में शरण लिए गए ये सिख समुदाय इस तरह करके कनाडा में जाके बस गए हैं। अब <clears throat> तब क्या हुआ था, भारत ने इनके लिए कोई वीजा देना ही बंद कर दिया कि ठीक है तुम वहां के नागरिक बन गए हो कनाडा के, तो तुम कनाडा में ही रहो, तुम आ ही नहीं सकते हो इस देश में। अब जो इतने सालों के बाद जो है ये इनका तो नाम एक ब्लैक लिस्ट में रख दिया जाता था। अब है कि सरकार ने इस बार आ, मंगलवार को बोला है कि इनको अब नियमित हम वीजा भी देंगे और आ, इनकी जो है प्रवासी नागरिक कार्ड जो है उसकी जो है वो भी इनको दिए जाएंगे। तो ये जो ब्लैक लिस्ट जो हुए थे, जो मैक्सिमम आपके सिख समुदाय हैं, जो मैक्सिमम कनाडा में रहते हैं, उनके लिए एक अच्छी खबर है। अब नेक्स्ट पे आते हैं। कल का जो सवाल था, वर्ल्ड मदर डे कब मनाया जाता है, सबने सही दिया था। इसके लिए सबको मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा लगता है कि इस तरह के जब और एक्सप्लेनेशन भी बहुत लोगों ने दिया था, ये भी अच्छी बात है। तो फिर हम थोड़ा सा जान लेते हैं, पूरे विश्व के विभिन्न देशों में अलग अलग तारीखों पर हर वर्ष मातृ दिवस मनाया जाता है। भारत में इसे हर साल मई महीने के दूसरा रविवार, और ये जो है 12 मई को होता है।
मनाया गया है, मतलब इस साल मनाया जा रहा है। पहली बार मातृ दिवस जो है 1908 में अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया और फिलाडेल्फिया में मनाया गया था। 1914 में अमेरिका के राष्ट्रपति वुड्रो विल्सन ने एक कानून बनाया जिसके अंतर्गत यह स्पष्ट किया गया था कि प्रत्येक वर्ष के मई माह, मई महीने के दूसरे रविवार को मातृ दिवस बनाया जाएगा। तब से जो है इस 1914 में बना, तब से हम भी इस चीज को मान रहे हैं। हम भी मई महीने के दूसरे रविवार को हम विश्व मातृ दिवस मनाते हैं। और आज का सवाल जो है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, नेशनल टेक्नोलॉजी डे कब मनाया जाता है? और चलिए इसके साथ में एक सवाल अगर आप एक्सप्लेनेशन के रूप में लिख सकते हैं, आ, क्यों मनाया जाता है, तो बड़ी अच्छा बात होगा, अच्छा लगेगा कि ये चीज क्यों मनाया जा रहा है, ये भी क्लियर होना काफी जरूरी है। और मैं जानता हूं कि हर बार की तरह इस बार भी आपका सही उत्तर आएगा और आपके उत्तर के मैं इंतजार में रहूंगा। तो आप लोगों ने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। ओके then, bye bye, जय हिंद।